Question number 17, a stone is allowed to fall from the top of a tower 100 meter high and at the same time another stone is projected vertically upward from the ground with a velocity of 25 meter per second. Calculate when and where the two stone will meet. तो चलिए पहले क्वेश्चन को समझते हैं। दो स्टोन्स हैं, ओके। एक स्टोन जो है एक बिल्डिंग के टॉप पर जिसकी हाइट 100 मीटर है वहां पर है, और दूसरा स्टोन जो है वो ग्राउंड पे है। सपोज ये पहला स्टोन है और ये हमारा दूसरा स्टोन है। एक को ऊपर से नीचे की ओर छोड़ा जा रहा है और दूसरे को नीचे से ऊपर की ओर फेंका जा रहा है, ठीक है। अब दोनों स्टोन जो है एक साथ ये चीज की जा रही है, तो दोनों स्टोन कहीं पर आकर के एक दूसरे को क्रॉस करेंगे, एक दूसरे से मीट होंगे। सपोज वो पोजीशन ये है कि इस पोजीशन पे आकर के वो दोनों मीट हो रहे हैं, ठीक है। तो अब आपको बताना ये है कि ये किस पोजीशन पे मीट होंगे और कब मीट होंगे, ठीक है। मींस आपको टाइम बताना है और कहाँ पे मीट होंगे वो पोजीशन बतानी है। वो पोजीशन मींस ग्राउंड से कितना ऊपर है या इसके टॉप से कितना नीचे है, कोई भी एक पोजीशन बतानी है। तो सपोज मान लीजिए, पहले हम क्वेश्चन को अच्छे से समझेंगे तो आपको सॉल्व करने में बहुत आसानी होगी। सपोज हम मान लेते हैं कि इस पोजीशन पे जहां मीट हो रहा है इसकी डिस्टेंस इस टॉप से डी है, ओके। अब ये कितना था हमारा टोटल 100 मीटर था, तो ये कितनी डिस्टेंस बचेगी 100 माइनस डी। और टाइम कितना लगेगा, टाइम जो है सपोज जब दोनों एक साथ छोड़े जा रहे हैं तो जिस पोजीशन पे जाके मिल रहे हैं वहां तक पहुंचने में सपोज टी टाइम लग रहा है, तो इसको भी उतना ही टाइम लगेगा और इसको भी उतना ही टाइम लगेगा क्योंकि एक साथ छोड़े जा रहे हैं और एक पोजीशन पे मिल रहे हैं। अब क्वेश्चन समझ में आ गया, अब हम इसको सॉल्व करते हैं, okay. Let the tone, uh, let the stone meet at distance d from the top of the tower and after t second, ठीक है। यहां पर d इसकी डिस्टेंस है टॉप ऑफ द टावर से, यहां आकर के दोनों स्टोन मीट हो रहे हैं और t सेकेंड में पहुंच रहे हैं। अब for both the stone time will be same, दोनों के लिए टाइम सेम होगा, t सेम हो जाएगा। As t and distance will be d for stone 1 and 100 minus d for stone 2, तो टाइम t जो है वो दोनों के लिए सेम हो जाएगा, ठीक है। और डिस्टेंस कितनी होगी जहां पर वो मीट हो रहे हैं उस पोजीशन की डिस्टेंस स्टोन 1 से d होगी। ये आपका स्टोन 1 था, इससे डिस्टेंस d पे मिल रहा है और स्टोन 2 से 100 माइनस डी पे, ठीक है। अब स्टोन 1 को लेकर के कुछ कैलकुलेशंस करते हैं और पता करते हैं कि ये कब और कहां मिलेंगे।
फार्मूला क्या है आपका, S equal to U T plus half A T square इसमें यूज करेंगे, जहां पर यू क्या हो जाएगा, एस क्या हो जाएगा, एस क्या है, डिस्टेंस है, ठीक है। स्टोन वन के लिए जो डिस्टेंस जहां पे मीट हो रहा है, इस डिस्टेंस को अगर हम कैलकुलेट करें तो यहां पर एस क्या हो जाएगा, एस इक्वल टू डी हो जाएगा, ठीक है। यू क्या होगा, जब टॉप से छोड़ा जा रहा है कोई स्टोन तो यू हमेशा जीरो होता है। डी सॉरी ए क्या होगा, जब भी कोई चीज वर्टिकली या नीचे की ओर गिरती है, ऊपर की ओर जाती है, तो वहां पर ए जो है जी की वैल्यू लगती है, ठीक है। ऊपर से नीचे आ रहा है तो जी पॉजिटिव में होगा। तो अब यहां पर हम एस की जगह डी रखेंगे, यू की जगह जीरो और ए की जगह जी, तब हमारा डी क्या आएगा, D is equal to half G T square, ठीक है। ये सपोज आपकी इक्वेशन वन हो गई, ठीक है, D is equal to half G T square, ठीक है। अब आते हैं स्टोन टू को लेकर के चलते हैं। फॉर स्टोन टू इसमें क्या है, S equal to U T plus half A T square फिर रखिए, यहां पर एस कितना हो जाएगा, एस हो जाएगा हंड्रेड माइनस डी। यू कितना होगा, जब नीचे से ऊपर की ओर फेंक रहे थे तब हमारा वेलोसिटी क्या थी, ट्वेंटी फाइव मीटर पर सेकेंड, तो यू हो जाएगा twenty five metre per second. T दोनों के लिए सेम है, हाफ जी यहां पर जब नीचे से ऊपर की ओर फेंक रहे हैं तो हमेशा जी क्या हो जाता है, माइनस में लगता है, ठीक है। अब इसको G sorry putting the value of D from equation one, D की वैल्यू क्या है, हाफ जी टी स्क्वायर अभी आपने निकाला ना, तब अब इस इक्वेशन में यहां पर जो डी आ रहा है इसकी वैल्यूज को पुट कर देते हैं, तब क्या होगा, hundred minus half G T square is equal to twenty five T minus half G T square. अब ये देखिए इक्वल्स टू के इस साइड भी माइनस में हाफ जी टी स्क्वायर है, इक्वल्स टू के उस साइड भी माइनस में हाफ जी टी स्क्वायर, दोनों कैंसिल हो गए। अब क्या आएगा आपका, twenty five T is equals to hundred, T is equal to four second. Time आपको पता चल गया कि कितनी देर में दोनों स्टोन्स एक दूसरे से मीट होंगे, means after four second both stones will meet, ठीक है। अब आपको क्या पता करना है, केवल व्हेन पता करना है, कब, सॉरी व्हेन पता चल गया है और वेयर पता करना है कि कहां, मतलब डी पता करना है। अब डी की वैल्यू जो थी हाफ जी टी स्क्वायर थी, यहां पर जी क्या है, जी आपको पता है कि कैलकुलेशंस को सिंप्लीफाई में रखने के लिए, सिंपल रखने के लिए हम जी की value ten metre per second square use करते हैं, और वैसे जी की वैल्यू क्या है इक्वेटर्स पे नाइन पॉइंट एट होती है, तो यहाँ हम जी को टेन लेकर के चलेंगे, ठीक है। तो d is equal to half G T square है, यहाँ जी की वैल्यू टेन रख दीजिए, टाइम आपको पता चल गया फोर, तो क्या हो जाएगा d is equal to half into ten into four का स्क्वायर। इसको जब आप सॉल्व करेंगे तो d equal to eighty metre आ जाएगा। मीन्स ये कहाँ से एट्टी मीटर है, आपके जो हंड्रेड मीटर की बिल्डिंग थी उससे नीचे, उससे 80 मीटर नीचे, ठीक है। तो at the distance of 80 metre from the top of the tower both stone will meet. अगर आप इसको नीचे से ग्राउंड से कैलकुलेट करेंगे तो कितना हो जाएगा, 20 मीटर हो जाएगा। हो सकता है आपको कुछ जगह आंसर ऐसा भी मिल जाए, कुछ बच्चे सॉल्व करें बोले नहीं सर ये तो 20 मीटर इसका आंसर आ रहा है। तब आप क्या लिखेंगे, आंसर में लिखेंगे at the distance of 20 metre from the ground, from the top of the tower की जगह फ्रॉम द ग्राउंड लिखेंगे, ठीक है। Both the stone will meet, ठीक है। चलिए।